ओम नमः शिवा आई ये सुनते हैं स्रावर्मास में प्रती दिन सुनी जाने वाली शमी और मदार की मार्मिक कथा शमी और मंदार हिंदू मतावलंबियों की पवित्र इवं पुज्यनिय ब्रिच हैं गर्पती और शिव की अराधना तो इनके साथ ही पूर माने जाते हैं इसका कारण शमी और मंदार को बिग्न हर्ता गरीश से प्राप्त एक वर्दान है जिसकी चर्चा गरीश पुरार के किर्वराकान्ड में वर्डित कथा में की गई है कथा इस प्रकार है एक बार नारत मुनी तीनों लोगों में विचलते हुए श्वर्ग लोग में दीवराध इंद्र के पास पहुँचे इंद्र ने उनका यथोचित स्वागत किया वातालाग के क्रम में इंद्र ने मुनी से औरव रिशी के कथा सुनाने का आगरह किया नारत मुनी ने शहर्ष इस प्रकार कथा सुनाई एक समय में मालवा में औरव नाम के ऐशी बिद्यमान ग्रामर हुए जिनका तेजों में बेद के ज्यान से शुरे के शामान प्रदिप्त था इवं उन्हें दिलताओं की समान शक्ति प्राब थी बहुत दिनों बार उनकी पत्नी ने एक अतियन सुन्दर पुत्री को जन दिया जिसका नाम समी रखा गया रिशी शमी को बहुत ही स्नेह दिया करते थे जब वह श्रात वर्ष की हुई तो उन्होंने समी का विबा धौम में रिशी के पुत्र मंदार से किया मंदार शौनक रिशी के आश्रम में रहकर सिच्छा प्राब कर रहा था अतक बिवार के पश्चार शमी को उसके माता पिता के पास छोड़कर सिच्छा पूरी करने पुनंग शौनक के आश्रम चला गया जम मंदार और शमी पूरी यवन को प्राब्थ हुए तम मंदार अपनी सशुराल गया और शमी को बिदा करा कर पुनंग शौनक के आश्रम की योड वापस चला रास्ते में एक महान तपश्वी रिशी भ्रिशुंडी का आश्रम परता था जो गर्पती के अनन्य भक्त थे अपनी तपस्या से उन्होंने भग्मान गरेश को प्रशन किया था जिन्होंने रिशी को यह बरदान दिया था कि गरेश की तरद रिशी भ्रिशुंडी भी अपने कपाल से सुर्ज निकाल सकते हैं जब समी और मन्दार भ्रिशुंडी के आश्रम के पास पहुचे तो उन्हीं गरेश की तरद सुर्ज निकाले देख कर दोनों को हसी आ गए इस पर रिशी बहुत कुरुध हो गए और कुपित होकर उन्होंने दोनों को स्राप दे दिया कि तुम दोनों ब्रिच बन जाओ ऐसा ब्रिच की जिसके पास पसु पच्छी भी ना आएं ऐसा ही हुआ मंदार ऐसा ब्रिच बना जिसकी पत्या कोई पसु नहीं खाता और शमी ऐसा ब्रिच बनी जिस पर काटों की अधिक्ता की कारर कोई पच्छी सरर्म नहीं लेता कईत मों पस्चात भी जब शमी और मदार रिशी शोनक के आश्रम नहीं पहुचे तब रिशी उनकी खोज में निकले पहनी में शमी के पिता औरों के घर गए वहां उन्हें नवपाकर रिशीद्वय खोजते हुए भी शुन्दी के आश्रम पर आये जहां उन्हें सारे बृत्तांत को सुनाया उन्होंने भी शुन्दी रिशी से दोनों को स्राप मोग करने का अनुरोध किया किन्तु भी शुन्दी ने इसमें अपनी अशमर्थ का व्यक्त की तब उन्होंने भगमान गडिश को प्रशन करने के लिए कठी तपश्या प्रारंभ की उनकी तपश्या से प्रशन होकर गर्पती दस हाथ उचे शिम्ह पर आरूर हो प्रकट हुए गर्पती ने उन्हें बर्दान मागने को कहा उन्होंने शमें और नंदार को शाप मुक्त कर पुना पुर्वावस्था में लाने का बर्दान मागा किन्तु गरिश अपने प्रियभक्त भी शुन्डी की अवहिना नहीं करना चाहते थे अतह यह बर्दान देने से मना कर दियें परन्तु बदले में यह बर्दान दिया की एक दोनो ब्रिच तीनोनो को में पुज्यनिय होंगे और शिव तथा श्वयम उनकी पूजा बिदा इनकी उपस्थिते में पूर नहीं माने जाएंगे यह कहकर गरपती अंतर ध्यान हो गए रिशी शौनक तु अपने घर लोट गए परन्तु रिशी औरव ने अपना सरे वही त्याग दिया उनका तेज अभूरोब में समी पेर के तने में इस्थिर हुआ इस प्रकार नारत लिशी ने इन्डर को औरव की कथा सुनाई इसलिए आज भी शिम और गरेश के मंदीरों में हमन से पहले समी के लकडियों को घिश कर अगनी प्रज्वलित की जाती है और उश में आहुतियां डाले जाती है बिना मंदार पुष्प और समी पत्रों के शिव इवं गर्पती की पूजा पूर्ण नहीं मानी जाती समी ब्रिच का प्रशंग महा भारत में भी आता है जब पांडवों ने बारव वर्ष के वन बास के बार एक वर्ष का अज्यात वास प्रागंद किया तो उन्होंने अपने भीष और नाम बदले थे तथा अपने अपने अस्त्रस्त्र बिराद नगर के बाहर समसार में एक बड़े समी ब्रिच के अंदर ही छिपाया था त्रेता काल में भी समी ब्रिच का एक प्रशंग है रिशी की शिष्य उनसे किसी पात पर नाराज हुए और आश्रम छोड़कर जाने की इच्छा प्रकटकी गुरुने शिष्य से गुरु दछिरामी, चौदह कोटी, श्वर मुद्राय मामी शिष्य अयुध्या के राजा रखु के पास गया और उनसे यह राशी माहि राजा रखु ने उस समय एक बड़ा यग्य किया था जिसमें अपार्दान करने के कारण उनका खजाना पूरा खाली हो गया था उन्होंने उस ब्रामहर से कुछ समय मागा और यह धन प्राप्त करने के लिए अश्मी सुकलिक दस्मी की तिथी को इंडर की राधानी अमरावती पर चढ़ाई करने का निश्चे किया नारद मुनी द्वारा यह सुचना इंडर को प्राप्त हुए इंडर राजा रभू को नाराद नहीं करना चाहते थे अतब उन्होंने अपने खजान जी कुवेर को बुला कर अयोध्या पर धन वर्षा करने का आदेश दिया नियतिथी से पहले की राद को कुवेर ने ऐसा ही किया धन वर्षा एक बड़े समीब रिच के ऊपर हुई जब राजा रभू ने यह जाना तो ब्राहर को सारा धन लेने के लिए बुलाया परतु उसने एकनी आवश्यक्ता अंसार चौदह कोटी श्वड मुद्राई हे ले और गुरु दच्छा चुकाई दान के उदेश से प्रात धन की बची अपार रासी रभू ने श्वयम रखना अपने आत्म सम्मान के विप्रीत माना और यह खोश्रा की की जिसे भी आवश्यक्ता हो यह ले जाए वह शुक्ति थी दसहरा थी इसी परंपरा को रत्ते हुए रामचन्र ने भी इसी तिथी को समी की पूजा कर लंका पर आक्रमर के लिए चुना आज भी किसी विशेस कार्य पर निकलने से पहले लोग विशेस का राद को शमी की पूजा या शीश नवाते हैं